कमूरिटी मार्केट की वहाँ पर आपको किस तरह से रढ़नीती बनानी चाहिए बताने के लिए हमारे साथ मोतिलाल उस्वाल के अमीज सजेजा जोड़ गया है अमीजी सबसे पहले गोल्ड और सिल्बर में बताई आज क्या करना चाहिए जो नमस्कार तेकि कल जो PPI के आप रहे हैं इंफ्लेशन के और इसके पहले CPI के दोनों ही गोल्ड और सिल्बर के लिए सपोर्टर है क्योंकि इंट्रेस्टेट में कटाओती हो सकती है सभी डिस्काउंट हो रहा है तो मैं समझता हूँ कि निश्लेस परोपे बाइं की जा सकते है गोल्ड और सिल्बर गोनों में ही और सिल्बर दो कॉल अमिजी की तरफ से गोल्ड आपको खरीदना है साथ हजार चारसो पचास के टार्गेट के लिए इस ट्रेड में आपको इस्ट्रेड में आपको इकट्र हजार पांसो का इस्ट्रोपोस लगाना है कच्चे तेल की बात कर लेते हमिजी कच्चा तेल कल दबाव दिखा था करीब 2% तक की गिरावट दिखी थी जी बिल्कुल ऐसा लगता है कि गिरावट है अभी हमें रवाइदा में रोल ओवर किया है तो यहां पर मैं करीबन चेहजार चारसो पचास के आसपास सेल की से लब दिखा होंगा च्छेजार के लगदक 370 तर भी हमें देखने मिलेंगे ऐसा मुझे लगता है मैं WTI कोट के अगर बात करूं तो ऐसा लगता है करेवन 73 डॉलर तक इस प्राइब उसे सल सब्सक्राइब ब्रेंट के अगर बात करें तो लगदक 77 डॉलर तक के तर हमें श्वाट कमें देखन देखने मिलेंगे तो मैं 73 डॉलर तक के लिए आपको यहां से लग रहा है कि 354 डॉलर की गिरावट ब्रेंट में और MCX में जिनको ट्रेड करना है उनके लिए आज सला ये है कि 6340 के टार्गेट के लिए आप बेचें उपर में जहां भी आपको दिखे कि बाउंस बैक कर र दिखे रही है कल भी तेजी दिखी थी जिंक इसमें पापी तेजी से बहा है 15 पर्सेν कल तेजी दिखी थी 230 के असपास पहुँच्छुका है क्या लग रहा है आज की ्रेडिंग में आज के ट्रेड में क्या करना चाहिए ट्रेडिंग में आज के ट्रेड में क्या करना चाहिए मेटल्स में आज भी क्या वो तेजी बनी रहेगी किस तरह की राय है आलमूनियम आपकी टॉपिक है आपको लग रहा है कि 2-3 दिनों में 209 रुपए के ऊपर जा सकता है ये ट्रेड की सलाव शुक्रियामी जी आपने वक्त दिया और बताया कि आज के लिए कमुडिटी मार्केट में आपको क्या करना है